नमस्कार दोस्तों मैं आश्मी निकुमा सरकार और आप देखे टेक्निक लास्ता दोस्तों आप भी अगर अपने Macbook में Microsoft Office 2024 को इंस्टोल करना चाहता है और भी फ्री में एक्टिवेड़ेट और भी Microsoft Official Store से तो कैसे करेंगे मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ और यह process जो है कोई developing करता है और यह उन person के लिए दिया जाता है जिसको अपडेट वगर आने चाहिए और भी आप यह से इसको डाउनलोड करके आराम से चला सकते है तो कैसे चलाएंगे मैं आपको दिखा देता हूँ सबचे पहले Microsoft का official website में चला जाएए देखे मैं open करके रखा हूँ यह यह पर दिखा हुआ है देखे कैसे इस्टोल करेंगे और मैं यहाँ से डाउनलोड कर लिया है तो 2004 जो है LTSC 2004 यह आपका 365 Microsoft 365 में आपको इस्टोल होगा देखाता हूँ मैं यहाँ यहाँ से मैंने डाउनलोड किया है और इसका साथ जो एक्टिवेशन है एक्टिवेशन करन इसको इसको भी इस्टोल करना पड़ता है तब यह एक्टिवेट होगा तो यह दोनों को डाउनलोड कर लेजिए इसको भी डाउनलोड किया मैंने इसको भी डाउनलोड किया मैं दिखा जाता हूँ और LTSC का मतलब क्या है LTSC मतलब आपका Long Term Service Channel यह पर लिखा हुआ देखि आपका लैसेंसिक वाला है और यह वाला आपका Office है तो Office को मैं पहले उपन कर लेता हूँ पिल्पण करदिवे, अभिए पर इसको इंस्ट्न करना पड़ेगा, ऐग्री कर दिचेंगे, अगर देखना है तो देख सकते हैं इसको बद कॉंटीन्यू कीजिए इग्री कर दीजिए इसका बद इन्स्टॉल ऐही करना है मुझे अलग से हर्डीस में स्पैस लगे नहीं कर आता हूं चेंग इंस्ट्टलेशन लोकेशन भी नहीं करना है मुझे इस्टोर कर दीजिए पासवार मैं यह पासवार्ड दे दीजिए जो भी आपका मैक का पासवार है वो दे दीजिए इस्टोर सफ्ट्टेर हो जाएगा कि तोड़ा सा टाइम लेगा और मैं भी इसको फास्ट टाइम कर रहा हूं को कि मुझे भी मैक बूप में माइक्रसोप ऑफिस डालना है तो मैं सुच रहा हूं कि इसको माइक्रसोप ऑफिस से जब यह फैसिलिटी दे रहा है चलिए इंस्टल हो गया अब ही मैं जो पैकेज है सी एलाइस को इसको इसको इंस्टल कर लेता हूं जो देखिए पर में आ गया शिस्टम सेटिंग मास्ट पी चैंज बीफोर दा मैक्रसोप ऑटो अप्लोडर ठीक है सेटिंग में जाके पर्मिशन देना पड़ेगा इसको कर देता हूं पास्वार माया आगा दे देता हूं करता हूं प्रसाइब करता हूं करता हूं क्रता हूं करता हूं कि बाद में कर लेंगे इसको PAUL LIN या कर देख्गादा को हूं करनें नहीं है तो इसको मैं बाद में देखूंगा अगर पर नहीं करने से प्रट्लाम होता ते फिर बाद में करूंगा इस कीप सकीप कर देता हूं अधिक कर देता हूं तो अभी अभी ओपन करके देखता हूं एप स्टोर में चला जाए है यह अपर देखता हूं यह दिखिया आ गया है आपर काफिसर आ गया मैक्सव ओफिस को फुलता हूं वाट को अभी वाट अपर ओपन हो रहा है आ यह अपर द सब्सक्राखर कर देथा हूं अभी एक पेजी तक बहुन है कर देताहूं piano टाइप कर सकता हूं की नहीं देखता हूं टैप कर सकता हूं टक्निकल है और अउन्मिक है अच्वेया करेुँ अध्यान को अच्वे आप है तो यहां पर आप इसको सेफ कर सकते हैं सेफ कर लिजिए यहां पर सेफ कर देता हूं कहां पर सेफ करना चाता है वन ड्राइप में कर सकता है और आगे भी डेक्स्टोप में भी कर सकता है तो चेंज करके आप का लिजिए डिसेंट फोल्डर डिसेंट फोल्डर में इसको डिस गुआ सपो डिए पर आ चुक आ कर देता हूं अबहु मैं आपको दिखा था हूं एकसल एकसल ऑन हो रहा है तो एकसल हो गया इसको कंटीन्यू कर तो इस ट्रोट इस Sind एकसल suis इसको कर दता हूं एक्सेल भी खुल गया काम आन्व से कर सकता हूं कि जगता हूं कि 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 मंदे बढ़े सा काम हो रहा है तो इस तरह से आप अपना मैक में फ्रीली कि मैक्रोशुप ऑफिस 2024 को डाल सेकते हैं देखिए अभी 24 वाला है अगर 24 वाला होगा तो आपको 365 वाला हो जाएगा तो तो दोस्तों इस तरह से आप मेरा कि चले इसको सेब कर देता हूं कि सेब में क्लिक किया मैक बुक में करना है तो ओन मैक कर देता हूं डेक्स्टोप में कर देता हूं तो देस्टोप यह पर आ जाएगा डेक्स्टोप सेलेक्ट कर देता हूं डेक्स्टोप में आ गया वह दो फाइल आ गया यह दिखिए आप पे एक हो गया यह xlx वाला यह होगया आपका docx हो जबहला है है मतलक्त डधौल m Dir Actually एक्सेल फाइल времен और पावरप्वाइं भी से में इसके कर सकते हैं तरफ खेना है आपको यह पावरपॉइंट ओ गया सभी काम कर रहा है बढ़ीया वरिया से यह PowerPoint ओन हो रहा है continue कर दाए हूं पहला टाइम में यह आता है फास्ट टाइम में यह देखिए एक आप चूस कर लिजे मैं इसके चूस कर लिया हूं गेट कर देता हूं कि अधिक यह पर कुछ लिखना है तो लिख सकते है कि अधिये कि इसको भी सेब कर दीजिए ऐसे करके सेब करता हूं ऑन मैक डोकुमेन के जगह में मैं यहाँ पर देता हूं डेक्स्टॉप सेब सेब हो गया क्लोज कर देता हूं यह देखिए तीन फाइल सेब हो गया तो दोस्तो इस तरह से आप अपना मैक बूक में फ्री में Microsoft Office 2024 को डाउनलोड कर सकता है और उसको फ्री में चला भी सकता है तो दोस्तो मेरा यह वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और जिसने इसने मेरा चैनल का भी तक सब्सक्राइब नहीं किया बाराइब बाराइब